Hello everyone, welcome to Adarsh Academy. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Delhi Polytechnic 2024 के फॉर्म फिलिंग के लिए किस किस डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी उसके बारे में, राइट। आपसे भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछ रहे थे कि भैया जो हमारा फॉर्म जब आएगा तो हमें किस किस डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी वहाँ पे फॉर्म को फिलअप करने के लिए। तो आज की इस वीडियो में हम पूरा आपको बताएंगे किस किस डॉक्यूमेंट की आपको जरूरत पड़ेगी। बहुत सारे बच्चे ये बोल रहे थे क्या भैया हमें डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी दिखाना पड़ेगा। तो चलिए इसके बारे में हम बात करते हैं, सही से आप लोगों को एक्सप्लेन करते हैं। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक प्रिपरेशन नहीं स्टार्ट करी है तो देखो अभी पैंतालीस दिन बाकी है, आराम से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो, क्योंकि बिना प्रिपरेशन के आपका एंट्रेंस एग्जाम क्लियर नहीं होगा और फिर आपका सिलेक्शन वगैरह में बहुत ज़्यादा दिक्कत आने वाली है। और दिल्ली के कॉलेज जो है वो टॉप के कॉलेज है, आराम से इसमें प्लेसमेंट वगैरह बहुत अच्छे से हो जाता है सभी का, राइट। तो आप ध्यान रखो, अभी से अपनी स्टडी ध्यान से करो, वरना आपको बहुत फिर दिक्कत होगा, राइट। जब तक आपका एंट्रेंस एग्जाम क्लियर नहीं होगा ना तब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता है। और मैं आपको पूरा हेल्प करूंगा। अभी मैं आपको एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन करा रहा हूँ, काउंसलिंग के टाइम पे भी हम आपको पूरी हेल्प करेंगे, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी आपको बता देंगे क्या क्या चाहिए होगा वेरिफिकेशन के टाइम पे, कैसे आपका पूरा प्रोसीजर रहेगा, पूरा शुरू से एंड तक आप लोग को गाइड करते रहेंगे, ठीक है। तो चैनल वगैरह को जरूर सब्सक्राइब करके रखा करिए। और जिन भी बच्चों ने कोर्स वगैरह ज्वाइन कर लिया, घबराइए मत, हम पूरा सिलेबस कवर करा देंगे। रीजनिंग हमने कंप्लीट करा दिया है, ठीक है। अभी कल से आपका मैथ चलने लग जाएगा, ठीक है। साइंस भी कंप्लीट हो ही रहा है धीरे धीरे, तो वो हमारी पूरी जिम्मेदारी है। और जिन भी बच्चों ने ज्वाइन नहीं किया, अभी भी टाइम है पैंतालीस दिनों का। रीजनिंग वगैरह जो है आप सिर्फ दस दिनों में खत्म कर सकते हो रीजनिंग, इतने अच्छे से मैंने आपको कराया। अगर समझ में नहीं आएगा ना तो मैं उसके लिए बैठा हूँ, बिल्कुल आपको समझ में आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपने अभी भी प्रिपरेशन करना चाहते हो तो हमारा कोर्स जो है फोर नाइनटी नाइन का आप उसे ज्वाइन करके अपनी स्टडी कर सकते हो, ठीक है। चलो पहले मैं बात कर लेता हूँ किस किस डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ेगी, तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। और हमारा हेल्पलाइन नंबर ये है सेवन टू नाइन वन एट है ना, नाइन टू थ्री सेवन टू। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत आती है तो आप इसके ऊपर कॉल करके पूछ सकते हैं इंक्वायरी के लिए, जैसे कोर्स वगैरह कैसे ज्वाइन करना है या फिर बेस्ट कॉलेजेस कौन कौन से, इस तरीके के जो भी आपके डाउट है, फॉर्म वगैरह कब आएगा, तो जो भी आपके डाउट्स होंगे यहाँ पे कॉल करके पूछ सकते हैं। चलो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, फॉर्म जो है ना आपका एप्लीकेशन फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म जल्दी ही आ जाएगा, ठीक है। ये ध्यान रखिए, मई मतलब इस मई में आ ही जाएगा आप लोगों का, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स के बारे में बात करते हैं, किस किस डॉक्यूमेंट्स की जरूरत है, तो बहुत ध्यान से सुन लीजिएगा आप लोग, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। देखो भाई, मैं आपको स्टार्टिंग से बताते हुए आ रहा हूँ। स्टार्टिंग से एक बात मैंने आपको क्लियर करी है कि अगर आपके पास कोई कैटेगरी है, अगर आपकी कोई कैटेगरी है, मतलब क्या, जैसे कि ई डब्ल्यू एस है या फिर ओ बी सी है या फिर एस सी है, ठीक है, ओ बी सी है, एस सी या फिर एस टी है ना, इस तरीके से कुछ भी है, है ना, या फिर कोई सब कैटेगरी है, पी डब्ल्यू डी है, तो भाई आप लोग अपना सर्टिफिकेट बनवा लो, है ना। ओबीसी वालों बच्चे ध्यान रखिएगा, ओबीसी का जो भी कैंडिडेट है वो अपने सर्टिफिकेट को रिन्यू जरूर करवा लेना, राइट। ये आपको चाहिए होगा। अगर आपकी कैटेगरी जनरल है तो आपको इन सब चीज़ों की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपकी कैटेगरी जनरल है भाई तो इन सब चीज़ों की जरूरत नहीं पड़ने वाली हो, पड़ने वाली नहीं है। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो सर्टिफिकेट है ये वहीं का चाहिए जहाँ से आपने स्टडी कर रखा है। जैसे मान लीजिए टेंथ आपने दिल्ली से किया है तो दिल्ली का ही कैटेगरी सर्टिफिकेट चाहिए। अगर आप जनरल है तो फिर नहीं चाहिए। अगर आप बिहार से आपने टेंथ कर रखी है तो बिहार का ही कैटेगरी सर्टिफिकेट चाहिए, समझ गए आप लोग, ठीक है। अब एक तो ये डॉक्यूमेंट हो गया सबसे इंपॉर्टेंट, इसके बिना तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा सारी चीज़ें, ये आपको जरूर चाहिए होगा, सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। और एक आपको चाहिए होगा भाई ईमेल आईडी, है ना, ईमेल आईडी चाहिए होगा आपको। ईमेल आईडी के बाद आपको चाहिए होगा एक फ़ोन नंबर, ठीक है, मोबाइल नंबर चाहिए होगा, है ना, मोबाइल नंबर। और फिर आपको चाहिए पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो, ठीक है, पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटोग्राफ चाहिए होगा, ठीक है, फोटोग्राफ। और एक आपको चाहिए रिसेंट वाला चाहिए होगा, रिसेंट का, नहीं तो आपका एप्लीकेबल नहीं होगा फिर, राइट। और एक आपको चाहिए होगा वो है सिग्नेचर, है ना, आपका सिग्नेचर बस। और अगर आपने मान लीजिए टेंथ का सर्टिफिकेट है आपके पास, जैसे टेंथ या फिर ट्वेल्थ जिसके भी बेस पे आप भरोगे, ट्वेल्थ या फिर टेंथ का सर्टिफिकेट आपको और चाहिए, सॉरी मार्कशीट और चाहिए आपको, मार्कशीट, सर्टिफिकेट नहीं मार्कशीट आपको चाहिए, ठीक है। मार्कशीट मतलब आप समझ गए ना, जैसे मान लीजिए अभी बहुत सारे बच्चे ये बोलेंगे भैया हमारा मार्कशीट आया ही नहीं है, तो उस केस में आपको नहीं चाहिए, है ना। अभी जिनका रिजल्ट आना बाकी है, जिन्होंने इस साल ही एग्जाम दिया, तो भाई अभी आप वेट करोगे, उसके बाद आप लगा देना, मतलब अवेटेड करके अपना फॉर्म भरेंगे, राइट। जिनको मतलब जैसे मान लीजिए कोई ऐसे भी बच्चे होंगे जिन्होंने 2022 या फिर 2023 में कंप्लीट कर लिया होगा 10वीं या फिर 12वीं, तो उनको भाई चाहिए होगा, उनको मार्कशीट देना ही पड़ेगा, राइट। तो इन चीज़ों को ध्यान रखिए। अगर आपने अभी तक तैयारी वगैरह नहीं स्टार्ट करी है तो प्लीज़ अपनी तैयारी स्टार्ट कर दो, और यही आपके डॉक्यूमेंट से इतने ही डॉक्यूमेंट चाहिए भाई, इसके अलावा कोई डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए, तो ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। अच्छा, आपसे पूछे थे भाई मेडिकल सर्टिफिकेट कब चाहिए होगा, है ना। अभी बहुत सारे डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं, लेकिन अभी नहीं चाहिए, अभी फॉर्म भरने के लिए इतने ही चाहिए। जब आपका एडमिशन हो जाएगा, अच्छा रैंक वगैरह आ जाएगा, सिलेक्शन हो जाएगा, तो उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, वहाँ पर medical certificate, category character certificate, category certificate, इन सबकी बहुत ज़्यादा जरूरत पड़ेगी, लेकिन अभी इसकी भी जरूरत पड़ने वाली है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब स्टूडेंट मैं बात करता हूँ, अगर आपने अभी तक कोर्स वगैरह नहीं ज्वाइन किया तो भाई अभी 45 दिन है, भाई कुछ भी नहीं बिगड़ा है, 45 दिन है। रीजनिंग आप 10 दिन में आराम से कंप्लीट कर सकते हो। बाकी मेरे साथ चलो, मैं आपको पूरा कंप्लीट करा दूंगा, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर आप कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं तो अभी भी वो ऑफर में ही है, देखो अभी भी वो ऑफर में ही है, आराम से आप क्या कर सकते हो, ये हमारी एप्लीकेशन है, प्ले स्टोर पे मिल जाएगा आदर्श अकेडमी के नाम से। इसको जैसे आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो यहाँ पे आ जाइए भाई पेड कोर्स पे। पेड कोर्स पे आप जैसे ही आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको एंट्रेंस एग्जाम का कोर्स दिखेगा, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है। ये हमने एंट्रेंस एग्जाम के कोर्स पे क्लिक किया, जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके पास होगा बाय नाउ का ऑप्शन, ये देखिए बाय नाउ का ऑप्शन है। यहाँ पे सिंपली आपको अप्लाई कूपन करना है, छः सौ निन्यानवे का दिखा रहा है ना, यहाँ पे लिख देना ऑफ, ठीक है, ऑफ 200 लिख देना, ऑफ 200 लिख दोगे। अब टाइम अगर ज़्यादा निकल जाएगा तो फिर कुछ नहीं कर पाओगे आप लोग। अभी 45 दिन है, आराम से कर सकते हो प्रिपरेशन। इन्हीं इन्हीं बीच में बच्चे जो टॉप करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको और, और क्लियर कर देता हूँ। जैसे मान लीजिए आपने इसे ज्वाइन कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए व्यू डेमो पे आ जाते हैं एक बार। जैसे हम व्यू डेमो पे क्लिक करेंगे ना तो व्यू डेमो पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सारे कोर्सेज आ जाएंगे जो जो हमने अभी तक करा रखे। देखो रिकॉर्डेड फॉर्म में सारा कुछ है, अभी रिकॉर्डेड फॉर्म में सारा कुछ है। लाइव जब भी होता है तो यहाँ से आपको दिख जाएगा। लाइव पे आप आएंगे ना तो यहाँ से जितने भी लाइव सेशन होते हैं सब सारा कुछ आपको दिख जाएगा। और लाइव जो है ना वो रिकॉर्डेड फॉर्म में भी आ जाता है। जैसे रीजनिंग के जितने भी लाइव सेशन हुए तो सारे वो रिकॉर्डेड फॉर्म में आ गए। आप यहाँ से पूरा कंप्लीट कर सकते हैं, अभी भी कोई भी दिक्कत नहीं है। बाकी मेरे साथ चल सकते हैं, जो भी आपका क्लासेस वगैरह चलेंगे साथ में उस मेरे साथ चलिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारा कुछ करा दिया गया है। और यहाँ पे देखेंगे तो साइंस का भी इसी प्रकार से, ठीक है। और ये एप्टीट्यूड वगैरह का तो पहले से डला, डला हुआ है। और देख सकते हैं कम्युनिकेशन स्किल की बुक की पीडीएफ है, ठीक है। और जीके का भी पूरा पूरा दे रखा है, मटेरियल पूरा है यहाँ पे, यानी बुक की पीडीएफ भी अगर आप देखेंगे एंट्रेंस एग्जाम की बुक की पीडीएफ यहाँ पे दे रखा है। बाकी मैं लाइव आके आपको सारी चीज़ें कराई रहा हूँ, तो कोई भी किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी, मैं आपको पूरा सपोर्ट करूँगा, ठीक है। तो फाइनली स्टूडेंट फॉर्म आपका जल्दी आने वाला है, ठीक है। आप बिल्कुल वेट करो, मैं आपको बिल्कुल यूट्यूब पे आके सारी चीज़ समझाऊंगा कैसे फॉर्म वगैरह फिल करना है, सारी चीज़ें, ठीक है। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।